हेलो दोस्तों, आप सभी का the logical Indian YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं एडवोकेट पंकज कुमार त्रिपाठी लखनऊ से। दोस्तों, आज हम चर्चा करने जा रहे हैं एक बहुत ही ज्वलंत विषय पर, एक तूतू मैं पर, एक घटिया से आरोप पर, एक बहुत बड़े मानहानिकारक वक्तव्य पर, जो प्रदीप सिंह नाम के एक पत्रकार ने, जो बड़े पुराने पत्रकार हैं, पत्रकारिता जगत के एक इज्जतदार व्यक्ति होंगे, इन्होंने उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री श्री ब्रजेश पाठक जी के खिलाफ जो आरोप लगाया है उस पर, यानी कि इनके इस वक्तव्य से, जो इनको योगी समर्थक पत्रकार माना जाता है, खुल्लम खुल्ला ये उनके पक्ष में लिखते हैं, बोलते हैं, कहते हैं, और अब जैसी बात इन्होंने ब्रजेश पाठक जी के खिलाफ कह दी है, फिर तो ये लग गया कि ये yogi adityanath जी के लिए पत्रकारिता छोड़कर इतनी दूर तक बात करने वाले हैं, जातिवादी बात करने वाले हैं कि शायद जितना yogi adityanath नहीं सोच रहे होंगे। यानी कि उपचुनावों से ठीक पहले उत्तर प्रदेश की बीजेपी में उप मुख्यमंत्री बनाम मुख्यमंत्री के समर्थक पत्रकार, यानी ठाकुर बनाम ब्राह्मण की राजनीति सामने आ गई है। कोई इसको बहुत पर्दे में डालेगा, बोलेगा जातिवादी बात नहीं करनी है। अरे हम बात नहीं कर रहे हैं जातिवादी, या आपको करने के लिए भी नहीं कह रहे हैं, लेकिन जब आरोप जात के आधार पर है, कमेंट जात के आधार पर है, तो देने वाले ने तो जाति को ही लक्ष्य रख करके दिया होगा। यानी कि आने वाले समय में उत्तर प्रदेश में जैसे लोकसभा चुनाव के पहले एक ऐसा माहौल बना था तो वसुंधरा राजे को मुख्यमंत्री नहीं बनाया गया, या कि अगर मोदी जी पूर्ण बहुमत में आ जाएंगे तो योगी जी को हटा दिया जाएगा, ऐसी तमाम बातें सतह पर आई थीं, जिससे यह माना जाता है कि ठाकुर समाज ने थोड़ा कम वोटिंग की होगी, ऐसे एक अनुमान है। कहीं उसका रिवर्स तो नहीं 2024 के इस विधानसभा उपचुनाव में होने जा रहा है उत्तर प्रदेश में। आखिर उपचुनाव के ठीक पहले यह मुद्दा क्यों उछाला गया है, कहां से आ गया, किसने कहा, कैसे आया, यह जानना उत्तर प्रदेश की राजनीति को समझने के लिए बहुत जरूरी है। दोस्तों, मैं इस मानहानिकारक वक्तव्य पर और बहुत ही घटिया बयान जो दिया गया है प्रदीप सिंह के द्वारा, उस पर चर्चा करूं इससे पहले देश के संविधान को नमन करते हैं, क्योंकि ये है तो सब कुछ है, ये है तो हम बोल पा रहे हैं, आप सुन पा रहे हैं।
और ये है तभी ये लोग भी हैं, नहीं तो ये पद नहीं होते जहां ये लोग बैठे हुए हैं। इसलिए सबसे पहले भारत के संविधान पर बात करेंगे। कुछ सेकंड में भारत के संविधान की जानकारी हर बच्चे बच्चे को होनी जरूरी है। भारत के मूल संविधान को पढ़कर समझना मुश्किल होता है, उसको सरल बनाने के लिए मैंने भारत के संविधान के प्रमुख प्रावधानों को अपने किताब में लिखते हुए उनकी व्याख्या की। ये जो ग्रे में है ये भारत के संविधान की मूल बात है, यानी मूल संविधान से ली गई है। ये अनुच्छेद 20 है, देखिए 1 2 3 लिखा हुआ है। अब इसकी व्याख्या मैंने इतने लंबे चौड़े में की है जिससे कि हमारे देश के उन तमाम आम लोगों को भी भारत का संविधान समझ में आ जाए जिनके लिए मौलिक संविधान को समझना मुश्किल होगा। अनुच्छेद 21 अत्यंत महत्वपूर्ण है, सबको गरिमापूर्वक जीवन का अधिकार देता है। मात्र इतने शब्दों में लिखा है। अनुच्छेद 21, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण। किसी व्यक्ति को उसके प्राण या दैहिक स्वतंत्रता से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुसार ही वंचित किया जाएगा, अन्यथा नहीं। अब इतनी सी बात को देखिए मैंने कितने पन्ने में व्याख्यायित की है, आप खुद देखिए। ये मेरी व्याख्या है जिसमें मैंने सर्वोच्च न्यायालय के निर्णयों का उल्लेख करते हुए इसका अर्थ स्पष्ट किया है। ये देखिए, तो ये किताब क्यों जरूरी है? क्योंकि इसमें संविधान के प्रावधानों को सरल करके उनका अर्थ समझाया गया है। ऐसे अनुच्छेद 21 क है जो 6 वर्ष से 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा का, अनिवार्य शिक्षा का अधिकार देते हैं, जो महात्मा ज्योतिबा फुले के सपनों को साकार करने के लिए जोड़ा गया है। अब अनुच्छेद में इतनी सी बात लिखी है कि मैंने इसकी इतनी सारी व्याख्या की। तो ये किताब अत्यंत उपयोगी है। बहुत वर्षों की तपस्या के बाद इतनी सरल शब्दों में इतनी छोटी किताब लिखी जा सकी है। ये किताब आकार में बड़ी है, लेकिन संविधान पर बहुत मोटी-मोटी किताबें लिखी जाती हैं वकीलों जजों के लिए। आम जनता के लिए मैंने छोटे में बनाकर लिखा है, इसलिए आप इस किताब को मंगवाइए, अपने घर में रखिए। दिए गए नंबर पर संपर्क करके, खासकर व्हाट्सएप से संपर्क करिए। 300 रुपया एक किताब का है, जमा करके उस नंबर पर जो नीचे लिखा हुआ है आप अपना पता और जो पैसा जमा किया उसका स्क्रीनशॉट भेज दीजिए। हमारे पास कैश ऑन डिलीवरी की फैसिलिटी नहीं है, वो लाइसेंस हमने नहीं लिया है, इसलिए पहले पेमेंट के बाद ही ये किताब जा पाती है। तो आप इस पर संशय मत करिए, आंख मूंद कर भरोसा करिए। संविधान के साथ कोई इस तरह की बात नहीं कर सकता कि आपसे पैसा आए किताब न जाए। तो आप निश्चिंत रहिए। और जो व्यक्ति यहाँ इस किताब को लेकर खड़ा है वो खुद इस किताब का जब लेखक है तो उसके लिए वो 300 रुपये से कई हजार गुना बड़ी उसकी खुद की प्रतिष्ठा है। ठीक है दोस्तों, तो निसंकोच आप पैसा जमा करिए और फिर मंगाइए। एक बात और कहूंगा, 26 नवंबर की तिथि आने ही वाली है, फिर उसके बाद 6 दिसंबर को बाबा साहब की पुण्यतिथि है।
तो इन अवसरों पर अगर आप संविधान की प्रतियां लोगों में बंटवाना चाहते हैं तो हमारे यहां से मंगवा सकते हैं आप। ऐसे में हम भी अपने ओर से कुछ छूट दे देंगे, पोस्टल खर्च कम हो जाएगा, तो ये कम पैसे में आप तक उपलब्ध हो पाएगी। तो अब चलिए आगे चलते हैं अगले विषय पर। दोस्तों, हुआ क्या है, प्रदीप सिंह जी एक पत्रकार हैं जिनको माना जाता है कि ये योगी जी के सलाहकार भी हैं, और इन्होंने उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक जी के खिलाफ अत्यंत निंदनीय बयान दिया है, यानी जो बयान इन्होंने दिया उसकी निंदा की जानी चाहिए। इन्होंने ब्रजेश पाठक को तीन तरह से अपमानित करने वाली बात की है। पहली बात कि इनको अविश्वसनीय करार देते हुए इन्हें आस्तीन का सांप बताया है, आस्तीन का सांप बताया कि ये आस्तीन के सांप हैं। और दूसरी बात कि इन्होंने ये कहा कि वह व्यक्ति जो छात्र संघ का अध्यक्ष रहे हैं लखनऊ विश्वविद्यालय के सन नब्बे के दशक में, और जो बीएसपी से लोकसभा के सांसद रहे हैं, राज्यसभा के सांसद रहे हैं, बीजेपी में विधानसभा के सदस्य हैं और पहले कानून मंत्री और अब उप मुख्यमंत्री हैं, ऐसे व्यक्ति के बारे में ये बोल रहे हैं कि इनकी इतनी कोई साख नहीं है कि ये ग्राम प्रधानी का चुनाव भी अपने दम पर जीत पाएं। तो पहला अपमान जहां इनके विश्वसनीयता पर इन्होंने किया है, दूसरा ये कहकर के इनकी राजनैतिक साख पर सवाल किया है, लांछन लगाया है कि ये कोई प्रधानी का भी चुनाव नहीं जीत पाएंगे अपने दम पर। और तीसरा जो अपमान किया है कि ऐसे लोगों से भाजपा को छुट्टी पा लेनी चाहिए। क्या ये किसी पत्रकार को शोभा देता है? क्या ये बात पत्रकार को कहनी चाहिए? खासकर जिस समय लोकसभा चुनाव में बीजेपी के समर्थक जातियों में से एक जाति पर सवाल उठा था कि वो लोकसभा में उस तरह से मददगार नहीं हुई जैसे बीजेपी के साथ इसके पहले वो हुआ करती थी। ऐसी जात के किसी पत्रकार को, क्योंकि जात तो सब अपनी अपनी जान रहे हैं, जैसे मैं ब्राह्मण को भले कोस दूं लेकिन अन्य जातियों के खिलाफ बोलने से पहले मैं सोचता हूं। क्यों? क्योंकि अपने को कोई भी कोस सकता है, कोसना भी चाहिए। तो इनको भी इस बात का ध्यान रखना चाहिए था। तो क्या ये फिर से बीजेपी को कमजोर करने की साजिश है कि किसी ब्राह्मण के खिलाफ ऐसा बयान दे दो कि इस समय जो उपचुनाव होने जा रहा है उसमें ब्राह्मण ठाकुर फिर नाराज हो जाएं, आपस में लड़ जाएं और फिर भाजपा कमजोर हो जाए? तो क्या ये बयान देने वाले की ये साजिश है कि बीजेपी को कमजोर कर देना है? आखिर बीजेपी के समर्थक होकर बीजेपी में बैठकर ही जो लोग बीजेपी को कमजोर करने की ऐसी बात को सोच रहे होंगे, मैं नहीं कह रहा हूं कि सोच रहे हैं, लेकिन ये लोग दूध पीते बच्चे नहीं हैं, ये बहुत दूर की सोच पाते हैं, समझ पाते हैं। क्या उन, इनको ये अंदाजा नहीं है कि जो बात ये बोल रहे हैं ये ठाकुर बनाम ब्राह्मण का अगर रूप लेगी तो बीजेपी को नुकसान होगा उपचुनाव में? और ये बात ठाकुर बनाम ब्राह्मण जैसी लग रही है, साफ साफ दिख रही है।
तो क्या ये बयान इस समय जो उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री के खिलाफ बोला गया है, वो जानबूझकर भाजपा को फिर उपचुनाव में हरवाने के लिए नहीं बोल दिया गया? दोस्तों, चाहे कुछ भी हो और चाहे किसी की निष्ठा किसी भी नेता के लिए हो, कोई व्यक्ति किसी भी विचारधारा से जुड़ा हो, लेकिन किसी व्यक्ति विशेष के बारे में इस तरह से लांछनकारी बयान नहीं देना चाहिए। अभी कुछ ही दिन पहले ओबीसी वर्ग से आने वाले एक विधायक को एक व्यक्ति ने चाटा मारा है। जो व्यक्ति चाटा मारे हैं वो किस जात के हैं, जरा यह भी पता लगा लिया जाए। और उस पर इस पत्रकार महोदय की क्या प्रतिक्रिया है। भाजपा सत्ता में इस समय है, अगर भाजपा के किसी विधायक को कहीं कहीं गनर हैं, पुलिस हैं, सब हैं, उसके बाद भी सरेआम तमाचा मार दिया जाए तो ये तो लॉ एंड ऑर्डर पर भी सवाल है। ये कौन लोग हैं जो लॉ एंड ऑर्डर पर अब सवाल नहीं उठा रहे हैं? दोस्तों, मैं कल्पना करने की बात कर रहा हूं कि कल्पना करिए कि यही सपा का राज होता और वो विधायक जिस जात के हैं, कुर्मी समाज के हैं, वो कुर्मी समाज के ही होते, और वो मारने वाला शख्स अगर यादव होता तो क्या हुआ होता, क्या होता इस देश प्रदेश में? अब तक आफत आ जाती कि यादवों का मन इतना बढ़ा हुआ है। ये ऐसा संरक्षण क्यों? ये बिना संरक्षण के ऐसे कैसे कोई मनमानापन कर रहा है? वहां इतनी सारी पुलिस खड़ी थी, अगर विधायक जी कुछ गलत कर रहे थे तो पुलिस थी, सरेआम चाटा क्यों मारा गया? और ये जानते हुए कि जनप्रतिनिधि हैं, ये जानते हुए कि सत्तारूढ़ दल से हैं, उस व्यक्ति में कोई डर क्यों नहीं था? तो जो आरोप अखिलेश यादव या मुलायम सिंह यादव की सरकार होने पर अगर वो मारने वाला यादव होता तो लगा दिया जाता, वो तो लगना चाहिए अब। क्यों? क्योंकि इस प्रदेश में, इस देश में जातिवादी मानसिकता लोगों की होती है। जब उनकी जाति का मुख्यमंत्री बैठ जाता है तो उनको लगता है कि हमारी जाति का है तो हम तो कुछ भी कर सकते हैं। इसकी कीमत उस मुख्यमंत्री को, उस पार्टी को चुकानी पड़ती है। लेकिन सजातियों के मन में ऐसा भाव भरा होता है, वो मन बड़ाई करते हैं और उनकी इस मानसिकता में वो नेता भी खाद पानी देता रहता है। वो इतना इनोसेंट नहीं होता, वो खाद पानी दिया होता है। वर्तमान में भी कुछ ऐसा ही चल रहा होगा, तभी इस तरह की मानसिकता बढ़ गई होगी। तो मैं ये जानना चाहता हूं कि प्रदेश के मुख्यमंत्री को आस्तीन का सांप बता देना क्या एक पत्रकार को शोभा देता है? वो भी सरकार की नजर में आस्तीन का सांप बताना, यह अत्यंत निंदनीय बयान है, इसकी निंदा की जाती है।
और यह पूछा जाता है कि इसके पहले पंडित हरिशंकर तिवारी के स्मारक बनाने पर वहां बुलडोजर क्यों चला था? तो क्या ये चिन्हित करके कुछ लोग जो है ब्राह्मण नेताओं या ब्राह्मण महान विभूतियों पर हमला करना चाहते हैं, और खासकर बीजेपी के समर्थक होकर? तो क्या ऐसे में वे लोग बीजेपी को कमजोर नहीं करना चाहते? क्योंकि इस समय ब्राह्मण एक समाज के तौर पर भाजपा के साथ है। तो अगर हरिशंकर तिवारी के स्मारक बनाने पर जो बुलडोजर चला उस घटना को देखें और, और अब ब्रजेश पाठक को जिस तरह से आस्तीन का सांप कहा गया है, इन दोनों को जोड़ दिया जाए तो बहुत कुछ लकीर साफ दिखाई देती है। लेकिन ये जो लकीर साफ दिखाई दे रही है, इस लकीर के साफ हो जाने पर कौन साफ होंगे, ये आने वाला वक्त बहुत जल्दी बताने वाला है। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पर अपनी प्रतिक्रिया के रूप में कमेंट दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल सब्सक्राइब न किया सब्सक्राइब करिए। मैं एक फिर से कह दूं कि किसी भी पत्रकार द्वारा किसी नेता के लिए या किसी नेता द्वारा दूसरे नेता के लिए या किसी जनता द्वारा किसी नेता या जनता के लिए ऐसी अशोभनीय भाषा का समर्थन नहीं किया जा सकता, इसकी निंदा की जाती है। जय संविधान।